हलो फ्रेंज नमस्ते वेलकम बैक वंस अगेन ओन माई चैनल मैं हो किरन फ्रेंज आज मैं फिर से एक अलग और यूनिक डियाइवाइ लिगर गयाई हूँ आपके बालों के लिए अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा प्राबPLEM है खास तोर पे बालों का तूटना जंडा बाल आपके बिल्कुल भी बड़ती नहीं है ग्रोथ नहीं होती है तो उसके लिए आज का ये डियाइवाइ आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा नहीं कि fenugreek seeds दोस्तों मेथी दाना जो है गुनों का भंडार होता है कहा जाता इसके अंदर इतनी सारे medical properties होती है कि आप इसको गिंदी नहीं कर सकते हैं हमारे हर तरीके का problem जो है मेथी दाना से solve किया जा सकता है अगर आप बालों को मेथी दाना से continue मतब बालों के लिए अपन diabetes को control कर सकते हैं और इसके सासाती जोरों के दर्द वेगरा में भी बहुत जादा काम आता है मेथी दाना हमारे weight loss में भी मेथी दाना की बहुत सारे फायदे होते हैं तो किसी परकार से आपको मेथी दाना का इस्तमाल अपने लिए जरूर करना चाहिए बालों के लिए अगर मेथी दाना का तेल बनाया जाता है वो भी ट्राइज जरूर करिए और उसके अलावा भी बहुत सारे DIY हैं जो कि मैं मेथी दाना की उपर बनाती हूँ वो भी बहुत ही फायदे मंद होते हैं अगली सामगरी आपको लेनी है यह हमारा है चावल तो दोस्तों चावल के पानी कहा जाता है इस्तमाल आपके बालों को रातो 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 बहुत ज़्यादा बढ़ाता है चावल का पानी बिल्कुल भी फेके नहीं कभी भी चावल अगर अगर आप धोते हैं तो गीरे वग़रा को भी हटाता है इस परकार अगर आप अपने बालों के लिए चावल के पानी के इस्तिमाल करते हैं तो चावल के पानी से आपके बालों की ग्रोध बहुत ही अच्छी हो जाएगी बातुराद आपके बाल बहुत ही जादा अच्छे बड़े हो जाएगे बालों का तूटना जहना बिल्कुल कम हो जाएगा और इसके सासाती बालों की खुबसूर्ती यानि कि बाल अगर आपके बहुत जादा बेजान, रुखे, दो मुहें वगरा हो चुके हैं तो वो वाली समस्या भी खतम हो जाएगी तो आपको इसको क्या करना है एक बरतन भी आप एक गलास या देड़ गलास पानी रख ले उसमें आपको डाल देना है पहले मेथी दाना मेथी दाना आप डाल सकते हैं लगवग एक देड़ चमच उसके बाद आप दोस्तों यहाँ पर डाल सकते हैं चावल का पानी चावल का पानी यहां पर आप चावल डाल सकते हैं तीन से चार चावल जैसे भी आपके बाल लंबे हो से इसाफ से तीन से चार चावल यहां पर मैं इस्तमाल कर रहे हूँ आप यहां पर चार चावल पांच चावल आराम से डालिए आप बोले कामें कि यह ऊजंद लो तो दोस्तों फ़ाल क्रिए जो भी आप झावल खाते हैं चौह हो स्टीम राइस या बास्मती राइस संवाल पर सक्यों फॉन्ते बाइद होते हैं उसकें आपको मेथी दाना उए एक चमज या फिर आदा चमज इसके अंदर डाल दे और इन दोनों को डालने के बाद अच्छे से इसको दोस्तों आपको भीगोना है बीगोने के लिए आपका समय है दो घंटा मीनिमम होना चाहिए मैक्सिमम आप इसको ओवरनाइट रख सकते हैं जैसे रात में डाल दे सुभए तक इसको छोड़के और अगले दिन इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं तो मैं यहां पर लगबग इसको जह है दो घंटे ज़रूर छोड़ूंगी ताकि मैं मेरे बालों के इसको इसको इस्तमाल कर सकूँ आप चाहें तो ओवरनाइट छोड़ें अगर आपके पास बहुत ही ज्यादा टाइम है तो रात भर छोड़ करके और उसके बाद इसको आ आप में आपको पानी कौचे से चान लेना है और यह जो पानी है ना आपका इकदम जबरस्त और बहुत ही जबरस्त पानी है फ्रेंट्स बिलकुल भी मजाक नहीं है इस पानी को डॉर्मल ही अगर चावल बनाने कि आयु得 चावल तो जो जरूर दो दो होचे दो television के साथ ज नच्रली करता हमारे बालो को अद्विदी तोटना जणना रोकता है कि वे में बहुत ज्यादा है और राधों जैसे जूए कि-प्रोबल्म थे एक अन। तो यहां पर मैं जोंक शैंपू इस्तमाल कर रहे हूं आप चाहें तो आपके पास जो भी नैच्रोल हर्बल शैंपू यूज कर सकते हैं नो जोंक शैंपू सच में बहुत ही अच्छा होता है आप एक बार जरूर ट्राइ करिएगा मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में और जो फानी होता उसे बेंगाने बाद आपको यह शैंपू जो बनाया भी इसलिप इस अपको अपने बालों को धोना है ढोनी के लिए आपको मैं यहां पर बतातीर नौर्मले मैं जो धोने के बाद बहुत ही जल्दी लोग पानी से उसको दो लेते हैं तो ऐसा ना करें प होने के बाद 5-10 मिर तक रहने दे और उसके बाद आप नॉर्मल पानी से अपने बाल को इस तरीके से वाश कर सकते हैं फ्रेंड्स पहली बार के इस्तमाल से आपको बेहत फर्क नजर आएगा आपके बाल सच में सुन्दर खुपसत मुलाइम दिखेंगे दोस्तों बालों का जो दो मुहाँ पन है वो खतम हो जाएगा आप देख सकते मेरी बहुत सारे बेवी हैर्स नए नए बाल उग के आए हैं यह कमाल है मेथी दाना और चावल के पानी का आभी ट्राइज जरूर करिएगा बहुत ही अच्छे आपके बाल हो जाएगे नए बाल उगाएगा बाल